आँख नम है, हर दिल में गुस्सा भरा हुआ है, सब रो रहे हैं, लेकिन चाहते हैं कि जवाब मिले, क्यों है ये सब और क्यों हुआ है ये। हर भाई कब तक हमारा इस तरीके से सरहद पे अपनी जान देता रहेगा और क्यों देगा? कि वो अपनी जान लुटा गए और हमें अपना कर्जदार बना के चले गए। क्या कहूँ मैं उन लोगों के लिए जो अब हमारे बीच में नहीं है। किसी का भाई नहीं है आज, किसी का बेटा नहीं है और किसी का पति नहीं है और किसी का पिता नहीं है। नहीं लौटा सकते हम उन लोगों की जान को, लेकिन क्या करें हम, सिर्फ रो कर नहीं जी सकते हैं हम। कम से कम उनके लिए हम हाथ जोड़ के प्रेयर करते हैं कि हे ईश्वर, अब किसी का भाई, बेटा, पति और बाप इस दुनिया से इस कदर ना जाए, क्योंकि हमारे जवान हमारी शान है। इनको एक बार दिल से मैं सल्यूट करती हूँ। जय भारत माँ की, जय हिंद।
मैं आज हाय गाइस, मैं आज आप लोगों के सामने बैठ गई हूँ। कोई Vlog लेके नहीं आई हूँ, कुछ ऐसा लेके नहीं आई हूँ जिससे कि आपको बहुत एंटरटेन कर पाऊँ, और मैं आज आपको एंटरटेन नहीं कर पाऊँगी, उसके लिए मैं आप लोगों के सामने हाथ जोड़ती हूँ और उसके लिए सॉरी बोलती हूँ। मैं बस आप लोगों को एंटरटेन नहीं कर पाऊँगी। एक दिन आया और उसने सब कुछ अंधेरा करके, वो दिन हमारी, हम हम सभी की लाइफ में अंधेरा करके चला गया। बहुत दुख हो रहा है मुझे कि मैंने वो दिन मनाया, खुशी के तौर पे मनाया, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि वो दिन काला दिन निकलेगा। मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि वो दिन, वो, वो जो खुशी हम एक खुशी की तरह मना रहे हैं वो खुशी नहीं होगी, वो एक, एक इतना गंदा सच होगा, उसके पीछे कुछ और छुपा है, उसके पीछे कुछ और गंद है, कुछ गलत हो गया है। मैं, मैं किसी और की बात नहीं कर रही हूँ, मैं उन, उन्हीं शहीदों की बात कर रही हूँ, उन्हीं जवानों की बात कर रही हूँ, वही चालीस जवान जो हमारे बीच में नहीं है अब। बहुत दुख हो रहा है और उससे भी बड़ी चीज़ की शर्म आ रही है अपने ऊपर कि उसे हमने मनाया। उसका बहुत बड़ा कारण, कारण जो है वो मैं बताती हूँ आपको। वो ये है कि मेरे घर में टीवी नहीं चल रहा, लमसम एक डेढ़ हफ्ते से टीवी नहीं चल रहा मेरे घर में। टीवी हमारा मतलब केवल नहीं है, टीवी नहीं चल रहा है, तो मुझे कोई भी आइडिया नहीं था कि कुछ ऐसा हो गया है। लाइक एक परसेंट भी नहीं पता था कि कुछ ऐसा हो चुका है।
हमने वो पूरा डे स्पेंड कर लिया, रात को सो चुके, सुबह उठे हैं, तब यहाँ वहाँ से पता चल गया कि कुछ ऐसा हुआ है कल। अपने ऊपर अफसोस हुआ कि ये क्या हो गया यार, और कुछ ऐसा हो गया है कि इसे हम सही भी नहीं कर सकते हैं। अब कुछ भी कर ले, हम रो लें, पीट लें, कुछ भी कर लें, गालियां दे दें किसी को, किसी के लिए कुछ, मतलब हम हम इसे सही नहीं कर सकते हैं। ये एक ऐसी कमी हमारे बीच में आ गई है उन लोगों की जिसे हम चाहकर भी भर नहीं सकते हैं। दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि फोर्टीन फरवरी बहुत बहुत गंदा और बहुत काला दिन था, ब्लैक डे, इसको अनाउंसमेंट कर देनी चाहिए। इसको फोर्टीन फेब, ये वैलेंटाइंस डे, ये ये सब अब नहीं रहना चाहिए। और मैंने इसको सेलिब्रेट किया, इसलिए मुझे और ज़्यादा दुख हो रहा है कि मैंने इसको जो भी किया, थोड़ा बहुत खाना पीना जो भी किया हमने, वो वो भी गलत किया, नहीं करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था। बस जाने वाले तो चले गए, जो जो जिन्हें जाना था वो लोग तो चले गए, लेकिन वो अपने पीछे कितना कितनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज और कितनी सारी जिम्मेदारियां छोड़ के चले गए होंगे। किसी के बच्चे छोटे छोटे होंगे, किसी की वाइफ की अभी जिस किसी की नई नई शादी हुई होगी, मतलब वो तो चले गए, हमारा जो लॉस हुआ वो तो हुआ, लेकिन उनका क्या, उनकी फैमिलीज का क्या, जिनका जो अब ये सोच के रो रहे होंगे कि अब हम क्या करें, ये जो लॉस हुआ है जो कि हम सबका हुआ है, लेकिन अब वो जो चालीस फैमिलियां हैं उनके पास एक क्वेश्चन होगा कि हम क्या करें। बहुत ज्यादा प्रेयर है और एक बहुत बड़ा सल्यूट है उन सभी जवानों की वाइफ को, सिस्टर्स को और माओ को। उन माओ को एक बहुत नमन भरा प्रणाम है कि जिन्होंने ऐसे जवान हमारे बीच में जो लेके आई थी, जिनके कोख से वो लोग जन्मे थे। और एक बहुत बड़ा सल्यूट है और बहुत बड़ा दिल से बहुत प्रेयर करती हूँ, बहुत बड़ा सल्यूट कि उनकी जो वाइफ है, कभी भी किसी ने मुझसे कहा था कि जब किसी की किसी आर्मी मैन की वाइफ को देखना ना, तो एक आर्मी मैन को जितनी रिस्पेक्ट हम देते हैं ना, उससे ज्यादा रिस्पेक्ट उनकी वाइफ को देना, उनकी फैमिलीज को देना, क्योंकि उनकी वाइफ को इसलिए देना क्योंकि एक एक आदमी जब सरहद पे जाता है और सरहद पे जाने के बाद वो जब जंग लड़ता है तो उसे पता होता है कि उसके घर में एक औरत है जो सारी जंगों को लड़ रही है, और उसके ना रहने के बाद बा, अगर वो नहीं भी रहेंगे तो उनके बाद उनकी फैमिली को वो संभालेगी, उनके बच्चों को वो पालेगी, उनकी माता पिता का ध्यान रखेगी, अगर बहन होगी तो उसकी शादी करेगी, उसे पढ़ाएगी लिखाएगी। मतलब एक ऐसी चीज़ हुई है जिसका मेरे पास वर्ड ही नहीं है, अब अब शब्द ही नहीं है, जो कि जो सोनिया बहुत ज़्यादा बोलती है ना, आप लोगों को लगता है कितना बोलती है, कितना बोलती है ये, लेकिन आज मेरे पास वर्ड नहीं है कि मैं कैसे इस चीज़ को, एक चीज़ बोलना चाहूँगी। एक वर्ड होता है दुख और एक शब्द होता है दर्द। दुख वो होता है जो हम किसी के बारे में सुनते हैं और हमें लगता है कि अरे हाँ यार गलत हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये होता है दुख। और दर्द वो होता है जब उसे आप महसूस कर रहे हो और आप एकदम से महसूस करने के बाद भी कुछ कर नहीं पा रहे हैं, बहुत लाचार सा फील हो रहे हैं कि कि हम लोग यार दर्द को महसूस कर रहे हैं कि नहीं यार वो हमारे थे, वो जवान हमारे चाचा मामा ताऊ कोई नहीं थे, लेकिन उनसे भी शायद बढ़ के थे, क्योंकि उनकी वजह से आज हमारा वजूद है। आज मैं इस घर में बैठ के आपसे बात कर पा रही हूँ, ये शूट कर पा रही हूँ। इतने इम्पोर्टेंट हैं वो हमारे लिए। कोई रिश्ता ना होते हुए भी कितना स्ट्रांग, इतना इतना अच्छा रिश्ता है ना उन सभी से हम हमारा हम लोगों का, कि हम लोग उन उनकी इतने एहसान के नीचे दबे हुए हैं। उनकी फैमिलीज का बहुत बड़ा एहसान है कि ऐसे लोगों को, मतलब उन सभी माओ को मैं सच में दिल से बहुत बहुत बड़ा एक वो देती हूँ कि आप आप लोग धन्य हैं कि आप लोगों ने ऐसे बेटों को जन्म दिया जो आज देश की रक्षा हम कर रहे हैं, हम लोगों की रक्षा कर रहे हैं। हम सभी को उनका धन्यवाद करना चाहिए और हम सभी को उनके लिए अगर हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो कम से कम प्रेयर तो करनी चाहिए ना कि अब ऐसा कभी ना हो, कभी भी ना हो। मतलब और ये वैलेंटाइन डे जो भी है, ये अब जो हो गया मेरे से वो हो गया, बट मैं अब शायद इस डे को इस तरीके से तो कभी सेलिब्रेट नहीं कर पाऊंगी, या कभी मैं, बहुत अजीब लग रहा है, बहुत अजीब लग रहा है, बहुत गंदा लग रहा है, बहुत ज़्यादा गंदा लग रहा है। मैं मैं नहीं डिस्क्राइब कर पा रही हूँ कि मैं क्या फील कर रही हूँ अभी उन लोगों के लिए। मैं नहीं डिस्क्राइब कर पा रही हूँ कि उनकी फैमिलीज किस तरीके से तड़प रही होंगी या कुछ भी, मतलब उनके बच्चे होंगे, <laughs> उनकी फैमिलीज, उनके माँ बाप, जी किसी का अकेला बेटा होगा, सिर्फ एक ही बेटा रहा होगा और वो अब नहीं रहा होगा, तो उस उन बूढ़े माँ बाप के ऊपर क्या बीतेगी। किसी की शादी हुई होगी तो वो जो नई लड़की जिस उस घर में आई होगी वो क्या फील कर रही होगी, क्या सोच रहे हैं हम लोग यार। हम हम में से कुछ लोग इतने गंदे कैसे हो जाते हैं, इंसान होने के बाद कोई इतना गंदा कैसे हो जाता है कि किसी दूसरे की जान कैसे ले सकता है कोई।
अगर इंसान हो आप कहीं के भी हो, इंसान हो, अगर आपके अंदर इंसानियत नहीं है तो आप किस तरीके के इंसान हो? आपको इंसान नहीं होना चाहिए फिर। वो भी 40 ऐसे लोग जो जिनकी वजह से पूरी इतनी 125 करोड़ की जनता मतलब ज़िंदा है और सिक्योर है, उनके साथ ऐसे कैसे कर सकते हैं यार? क्वेश्चन है मेरा ये, कैसे? और अगर अभी भी इसके बारे में कोई गंद या कोई भी गलत बोलता है ना तो उसको शर्म आनी चाहिए अपने ऊपर। और इवन समझ नहीं आ रहा, मैं फिर से कह रही हूँ, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा कि इस बात को कैसे मैं समझाऊं किसी को या मैं कैसे बताऊं कि अभी क्या फील कर रही हूँ। अभी फील पता है कैसे कर रही हूँ? ऐसा कर रही हूँ कि किसी ने कुछ छीन लिया है, किसी ने कुछ छीन लिया है और जिसने भी कुछ छीना है हम उसका कुछ कर नहीं पा रहे हैं, हम उसको नहीं बचा कुछ मेरे पास बोलने के लिए, नहीं बचा कुछ, नहीं बचा। मैं बहुत बहुत टाइम से मैं सोच रही हूँ कि मैं इस बात को कैसे रखूंगी आप लोगों के सामने, कैसे करूंगी। और मैं जितनी बार भी सोच रही हूँ ना, उतनी बार मेरी आंखों से आंसू आने लग जाते हैं कि क्या हो गया, ये क्या हो गया। अपने दुख में तो हम सब लोग दुखी होते हैं, दूसरों की दुख में कभी दर्द दिखा के देखो। और ये दूसरों का तो है ही नहीं, हमारा ही दुख है। हमारे यहाँ के थे वो लोग, हमारे जवान थे वो, हमारे सैनिक थे। एक बार फिर से मुझे, मैं उन सभी जवानों को अपनी तरफ से एक बहुत अच्छा सा सल्यूट करना चाहूंगी और ईश्वर से प्रे करती हूँ कि प्रार्थना करूंगी कि हमारे देश <laughs> हमारे Desh ke liye इनका योगदान हम हमेशा ज़िंदगी भर जब तक सांस रहेगी हम याद रखेंगे। जैसे हम कभी नहीं भूलते हैं कि हमारा देश कैसे आज़ाद हुआ था, वैसे हम कभी ना भूलें कि इन लोगों ने हमारे लिए क्या दिया है, बहुत कुछ दे दिया है। इनको हमेशा सर झुका के नमन करेंगे और एक सल्यूट इनके लिए हमेशा, जब भी किसी जवान की वाइफ को देखेंगे, किसी सैनिक की वाइफ को जब भी हम देखेंगे, एक सल्यूट हम उनको ज़रूर देंगे। वो डिजर्व करते हैं इसलिए देंगे।